हेलो बच्चो आप देख रहे हैं रुपा रेर्णिंग चैनल तो बच्चो चलो यह आज का विश्य है दस और हम क्लास वन के किताब से आज दस लेसन पढ़ रहे हैं जिसका नाम है पगरी तो चलिए बच्चो आप हम इस कविता को पूरा भ्यास करेंगे और इसका प्रशनुत्तर भी करेंगे ठीके बच्चो तो पूरी वीडियो देखिएगा आराम से चलिए तो हम स्टार्ट करते हैं मैली पगरी इतनी रगरी इतनी रगरी रह गया मैल ना रह गई पगरी हटी कटी मोटी तगरी मलकिन जगरी इतनी जगरी इतनी जगरी तर गया मैल और तर गई पगरी हटी कटी मोटी तगरी मलकिन जगरी इतनी जगरी इतनी जगरी इतनी जगरी इतनी जगरी इतनी जगरी तर गया मैल और तर गई पगरी तो बच्चो हमने परा पगरी की ये पूरी कविता है ना चलिए बच्चो अब हम आपको समझाते हैं इसका अर्थ इसमें कवी कह रहा है कि पगरी जो है वो मैली है तो मैली पगरी जो है धोनी तो परेगी है ना तो ये कवी गहरा है मैली पगरी को इतनी रगरी गई कि उसका मैल तो रह गया पर पगरी ही नहीं रहे है ना पगरी जो है फट गई हट्टी कट्टी जो मालकीन है जो इतनी जगरी इतनी जगरी इतनी जगरी कि मैल तो तर गया और पगरी भी तर गई है ना बच्चो तो हमारे कविता का ये अर्थ है चलिए बच्चो हम इसका प्रश्ण उत्तर देखते हैं ठीके मलकीन ने मैली पगरी खूब रगरी तुम इन चीजो को किस से साफ करोगे कागज कागज को हम करेंगे रवर से बर्तन बर्तन को करेंगे जूना या बिम्बार या राक से हैं ना पत्ते को किस साफ करेंगे पानी या कपड़े से और जूते को कैसे साफ करेंगे पॉलिस ब्रस या कपड़े से दात को हम कैसे साफ करेंगे बच्चो दातुन या ब्रस से चलिए अब हम दूसरा कॉस्टिन देखते हैं पगरी को खूब रगरा तो पगरी फट गई बताओ इनको खूब रगरोगे तो क्या होगा? कागज बच्चों कागज को हम रगरेंगे तो क्या होगा? फट जाएगा बरतन बर्तन को हम रग रेंगे तो क्या होगा चमक जाएगा जूते को हम रग रेंगे तो चमक जाएगा स्वेटर को अगर रग रागया तो क्या होगा बच्चो फट जाएगा फर्स को रग रागया तो चमक जाएगा तो बच्चो हमने आज लेशन 10 की प्रश्णुतर किये और इसका अर्थ भी समझे है न बच्चो हमारी ऐसी परहाय वाली वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सबिस्क्राब जरूर कर लीजेगा चलिए बच्चो अब हम कल मिलेंगे लेशन 11 लेकर ठीक है